कच्चे दूध में अगर ये छोटी सी चीज मिलाकर चेहरे पर इस तरह लगा लिया तो इतना गोरा और चिट्टा रंग हो जाएगा कि दुनिया देखती रह जाएगी। Hello everyone, welcome back to my channel beauty secrets Hindi. दोस्तों, कच्चा दूध जो होता है हमारी स्किन के लिए एक बेहतरीन क्लींजर माना जाता है, लेकिन अगर आप इस कच्चे दूध का इस्तेमाल अपने चेहरे पर कुछ इस तरह से करते हैं तो आपके फेस से सारी डार्कनेस को ये निकाल देता है और चेहरे पर ऐसा गोरा निखार देगा कि आप हैरान रह जाएंगे। मैं आपको दो स्टेप्स बताऊंगी। कच्चे दूध के अंदर प्रेजेंट लैक्टिक एसिड आपकी त्वचा को बहुत ही ज्यादा साफ, क्लीन और हेल्दी बनाए रखने में हेल्प करता है। कच्चा दूध न सिर्फ स्किन की क्लिनजिंग में हेल्प करता है बल्कि ये आपकी स्किन में एक कसावट देता है और यूथफुल ग्लोइंग और काफी ज्यादा हेल्दी बनाए रखने में हेल्प करता है। इसके साथ साथ जो नेचुरल इंग्रेडिएंट्स मैं यूज करने वाली हूँ वो भी बहुत ज्यादा इफेक्टिव हैं। सबसे पहले आपको क्लेंजर बनाकर तैयार करना है, जिसके लिए आप एक लेंगे छोटा सा बाउल और इसके अंदर आपने ऐड करना है तीन चम्मच कच्चा दूध यानी कि रॉ मिल्क। अब इसके बाद में जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट आप इसके अंदर ऐड करेंगे दैट इज हनी। आपने यहाँ पर वन टीस्पून हनी इसके अंदर ऐड कर देना है। नेक्स्ट आप इसके अंदर ऐड करेंगे लेमन जूस। गाइस, आपने एक चम्मच इसके अंदर प्योर लेमन जूस ऐड करना है। ये जो क्लिनजर बन रहा है आपके फेस से सारी डलनेस को दूर करेगा, काली परत को हटाएगा, स्किन को काफी ज्यादा सॉफ्ट और यूथफुल बनाने में हेल्प करेगा। इसी के साथ मैंने इसके अंदर ऐड करना है एक चम्मच aloe vera gel and then हम इसको अच्छी तरह से प्रॉपर मिक्स कर लेंगे। जैसे ही आप इसको मिक्स करेंगे तो ये कुछ इस तरह से फट जाएगा। दूध के अंदर प्रेजेंट लैक्टिक एसिड प्लस नींबू के अंदर विटामिन सी जब दोनों एक साथ मिलते हैं तो ये दोनों मिलकर फट जाते हैं और ये एक बेहतरीन क्लिनजर बनता है। स्किन में डेड स्किन सेल्स को रिमूव करने के लिए ये बहुत ज्यादा इफेक्टिव होते हैं। इसको लेकर आपको अपने फेस पर अप्लाई करना है और अच्छी तरह से सर्कुलर मोशन में मसाज करनी है। मैंने इसके अंदर यूज किया है एलोवेरा जेल। एलोवेरा एक नेचुरल हाइड्रेटिंग इंग्रेडिएंट है जो कि हमारी त्वचा को सॉफ्ट और हाइड्रेट करने में हेल्प करता है। वहीं मैंने इसके अंदर ऐड किया है कच्चा दूध जो कि स्किन को काफी कसावट देने में हेल्प करता है, स्किन को डीपली क्लीन करता है। तो इसको हम अपने फेस पर अप्लाई करके सर्कुलर मोशन में मसाज करेंगे एंड then हम इसको ताज़े पानी से वॉश कर लेंगे। दोस्तों, अब दूसरा स्टेप बताती हूँ जो कि एक फेस पैक है और इतना ज्यादा जबरदस्त है कि आपकी स्किन की ग्लो को बहुत ज्यादा बढ़ा देता है। इसके लिए आपको क्या करना है, एक बॉल के अंदर आपको लेना है दो से तीन चम्मच ग्राम फ्लोर यानी बेसन। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट आप इसके अंदर डालेंगे कच्चा दूध और इसी के साथ आप इसमें डालेंगे एलोवेरा जेल। अब इसके बाद में यहाँ पर नेक्स्ट इंग्रेडिएंट हमें यूज करना है लेमन जूस। इसके अंदर एक चम्मच लेमन जूस हम डालेंगे एंड then हम इन सभी चीजों को प्रॉपर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गाइज, इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ही स्मूथ होगी, ना बहुत ज्यादा थिक आपने बनानी है और ना ही बहुत ज्यादा लिक्विडी बनानी है। तो आप इसको अच्छे से मिक्स करें और एक परफेक्ट कंसिस्टेंसी का पैक बनाकर रेडी कर लें।
इस पैक के अंदर हमने यूज किया है विटामिन सी का एक बेहतरीन इंग्रेडिएंट जो कि है लेमन। और लेमन अगर हम इस तरह से बेसन के साथ यूज करते हैं तो छोटे-छोटे जो स्पॉट्स हमारी स्किन पर हो जाते हैं उसको ये बहुत अच्छे से निकालने में हेल्प करता है और स्किन को सॉफ्ट एंड सप्पल बनाता है। तो गाइज इस मास्क को आपने अपने फेस पर अच्छी तरह से अप्लाई करना है एंड जेंटली आपने स्किन में मसाज देनी है। मसाज दीजिए आप स्किन में जिससे कि सारी डेड सेल्स निकल जाएं। एंड देन आपने एक अच्छी सी कोट अपने फेस पर अप्लाई करनी है। 15 मिनट तक इसको लगाए रखने के बाद आपने चेहरे को वॉश कर देना है। You can see the result on my skin because my skin very dull, dried and so unhydrated, because after using this pack really I feel that my skin so cool, hydrated and also glowing and spotless. So do try this and don't forget to like, share and subscribe for more and latest updates by Beauty Secrets Hindi. Thank you.